आज के इस वीडियो में मैं आपसे डिस्कशन करने वाला हूँ goodwill की valuation में प्रॉफिट में होने वाले adjustment के लिए। एडजस्टमेंट्स को समझने के लिए वीडियो को पूरा लास्ट तक देखें और ध्यान से देखें। हेलो दोस्तों, मैं शोभित कुमार चौधरी आपका welcome करता हूं अपने यूट्यूब चैनल accounts haveli पर। उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे, सुरक्षित होंगे, घर पर होंगे। आज का ये वीडियो बड़ा इंपॉर्टेंट होने वाला है। goodwill की valuation के कुछ तरीके हमने सीखे थे, एवरेज और weighted average method हम इससे पहले वाले लेक्चर में ख़त्म कर कर आए थे, लेकिन अब हमें ये देखना है कि एवरेज और weighted average निकालते टाइम क्या वो प्रॉफिट जो हमें दे रखा होता है एज it is use कर लेते हैं, जो क्वेश्चन में प्रॉफिट गिवन होता है, या उसमें कुछ हमें प्लस माइनस या कुछ adjustment करनी होती है। आज के इस लेक्चर में मैं आपसे यही डिस्कस करने वाला हूँ। बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि goodwill का क्वेश्चन अगर पेपर में आएगा तो जरूर adjustment के साथ आता है। प्रॉफिट में आपको कुछ adjustment करनी पड़ती है, उन adjustment के बिना आप क्वेश्चन को सोल्व नहीं कर सकते। इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक किया करें मेरे बच्चों, और साथ में कमेंट सेक्शन में अपनी valuation या अपनी राय हमें जो भी हो आप ज़रूर दिया करें। वीडियो थोड़ा आज लंबा होने वाला है तो वीडियो को ध्यान से देखें, लास्ट तक देखें और उन लोगों तक भी इस वीडियो को पहुंचाएं जो आपकी तरह ट्वेल्थ में ही हैं या जो goodwill की valuation को समझना चाहते हैं या अभी तक उनकी समझ में नहीं आई है, उन्होंने बहुत हाथ पैर मारे हैं पर उनके पकड़ में कुछ नहीं आ पा रहा। तो हम उनके साथ हैं, accounts haveli उनके साथ है, स्मार्ट क्लासेस उनके साथ है। आज हम आपको समझाने वाले हैं, बड़ा आसान सा ये टॉपिक है, हवा बना रखा है लोगों ने, समझ में नहीं आता है, ये है वो है फलाना है, दिमाग का बड़ा टिपिकल है, कुछ नहीं है मेरा बच्चा, बड़ा लड्डू कॉन्सेप्ट है, मैं आपको बताऊंगा और बहुत आसानी से आप इसको समझ लेंगे। तो दोस्तों बात करते हैं सिंपल सी, यानी कि आज हम बात करने वाले हैं, आज हम बात करने वाले हैं adjustment of profit for valuation of goodwill. Means कि goodwill की valuation करने में हमें प्रॉफिट में कुछ adjustment करने होते हैं। मींस प्रॉफिट की valuation करने में हमें goodwill में कुछ adjustment करने होते हैं, तो वो कौन कौन से या क्या क्या adjustment हैं जो हमें करने पड़ेंगे जब हम goodwill की valuation कर रहे होते हैं। ठीक है मेरे बच्चा, इस पे बात करने के लिए जनरल डिस्कशन, मेरे बच्चा बच्चा जनरल डिस्कशन करते हैं, नॉर्मली बात करता हूँ, आओ मन की बात करें, जैसे माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी करते हैं मन की बात, मन की बात करता हूँ आपसे, और आपके मन की जो मनोदशा है इस समय, जो परेशानियां दिमाग में चल रही हैं, जो तूफान उमड़ रहे हैं कि कल तक तो सीधा इस मास्टर ने एवरेज निकलवा दिया और आज ये मास्टर एक नया बवाल लेकर आ गया, आज कहने लग गया कि क्या प्रॉफिट में भी adjustment करने पड़ेंगे, समझ में नहीं आ रहा, टिपिकल होता जा रहा ना मुन्ना ना।
स्टेप बाय स्टेप चलना होता है, ऐसे नहीं एक दिन में आपकी मन की बात कोई नहीं सुनेगा। स्टेप बाय स्टेप चल के वहाँ तक पहुँचा जाता है, तब मन की बात सुनी जाती है। इसी तरीके से स्टेप बाय स्टेप समझा जाएगा, तब आपको समझ में आएगा। आप क्या समझ रहे हो, हलवा है क्या? ना, अकाउंटिंग लड्डू है, हलवा नहीं है। तो लड्डू बनाने में टाइम लगेगा, और अगर आपने लड्डू नहीं बनाने दिया मेरे बच्चा तो रायता फैल जाएगा। अब आपकी मर्जी है, आप लड्डू बनाना चाहते हैं या रायता फैलवाना चाहते हैं। उम्मीद करता हूं आप सभी चाहते होंगे लड्डू बन जाए और वो लड्डू पेपर में नंबर की तरह दिखाई दे जाए। लड्डू नंबर की तरह ना बेचा ना मेरे मुन्ना, मेरा मतलब ये नहीं था लड्डू मतलब जीरो नहीं कि जीरो आ जाए हमारा, ना आ, मेरा मतलब था कि अस्सी में अस्सी आ जाए, आठ के पीछे लड्डू बन जाए, सौ में से सौ आ जाए। मैं ये कहना चाह रहा हूँ, जिसके लिए goodwill की अपने आप में इंपॉर्टेंस है। आठ नंबर का ये क्वेश्चन पेपर में टोटल टॉपिक आता है मेरे बच्चा, इसलिए बड़े ढंग से समझने की ज़रूरत है मेरे बेटा, मेरे बच्चों, मेरे दोस्तों, भाइयों, बहनों। तो इसलिए मैं आपसे कह रहा हूँ रेगुलर इसको समझे, ढंग से समझे, ढंग से पढ़ें इस बात को, वरना मुसीबत होने वाली है आपके लिए। लेकिन ये मुसीबत मैं होने नहीं दूंगा। चलिए तो बात करते हैं प्रॉफिट के बारे में। तो हमने आपसे लास्ट क्लास में कहा था हम प्रॉफिट में वेटेड एवरेज निकाल लेते हैं या एवरेज निकाल लेते हैं, जिसको सिंपल एवरेज भी बोलते हैं। आपने वो निकाल लिया था, उसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आई थी। आज मैंने यहाँ पर नाम दिया है adjustment of profit for the valuation of goodwill, कि goodwill की valuation करने के लिए क्या हमें कुछ प्रॉफिट में adjustment करने की ज़रूरत पड़ती है, हाँ या ना। इसके बारे में मैं आपसे डिस्कशन कर रहा हूँ, इसके बारे में मैं आपसे मेरे बच्चा चर्चा कर रहा हूँ। एक सिंपल सी बात बताता हूँ, सिंपल सी बात बोलता हूँ, आप सुनना। हमने प्रॉफिट एंड लॉस बनाते हैं अपन लोग, प्रॉफिट एंड लॉस बनाने के बाद में हमारा प्रॉफिट निकलता है। Is that clear? P and L बनाने के बाद में ही तो हमारा प्रॉफिट एंड लॉस निकलता है। वो प्रॉफिट एंड लॉस हम मान लेते हैं goodwill जनरेट करता है, तो क्या वो सारा का सारा प्रॉफिट जो एक फर्म अर्न करती है वो सारा प्रॉफिट ही goodwill जनरेट करता होगा? क्या वो सारा का सारा प्रॉफिट ही goodwill पर इंपैक्ट रखता होगा? या हो सकता है उस प्रॉफिट के अंदर कुछ एलिमेंट्स ऐसे हों जो goodwill को जनरेट नहीं करते हो, लेकिन प्रॉफिट तो है। क्योंकि जब मैं प्रॉफिट की बात करता हूं तो मैं कुल कमाई की बात करता हूं, कुल मैंने कितना कमाया। प्रॉफिट मतलब, प्रॉफिट मतलब इनकम माइनस एक्सपेंडिचर, प्रॉफिट मतलब income minus expenditure. Total receipts मेरी जो भी थी, इसके अलावा जो मेरी अदर रिसिप्ट्स थी उन सब में से मैंने माइनस कर दिया अपना सारा का सारा परचेज, उससे रिलेटेड खर्चे, सेल्स से रिलेटेड खर्चे, ए टू जेड खर्चे और लॉसेज डेबिट कर दिए, कोई अदर इनकम थी वो क्रेडिट कर दी। इन सबको करने के बाद में मेरा निकल गया प्रॉफिट। तो क्या ये वो प्रॉफिट निकल के आया है जो मेरी goodwill जनरेट करता है, क्योंकि हमने तो यही पढ़ा है कि goodwill क्या है, एक रेपुटेशन ऑफ द फर्म है, और फर्म कोई भी फर्म रेपुटेशन किससे कमाती है जी, goodwill से कमाती है। अदर फैक्टर भी थे जो उसको इंपैक्ट करते थे, लेकिन यहाँ हम प्रॉफिट की बात कर रहे हैं, डायरेक्ट प्रॉफिट की बात कर रहे हैं। अदर फैक्टर्स भी होते हैं जो प्रॉफिट को जनरेट करने में हेल्प करते हैं, लेकिन यहाँ पर हम अदर इफेक्ट्स की बात करते हैं। तो आप हमें बताकर चलिए कि सारा का सारा प्रॉफिट goodwill जनरेट करता है, ये क्वेश्चन है। तो इसका आंसर है मेरे बच्चा, सारा का सारा जो प्रॉफिट होता है वो goodwill जनरेट नहीं करता है। इसका मतलब अब दो प्रॉफिट हो गए, एक तो वो प्रॉफिट जो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट से निकल के आया है, और एक वो प्रॉफिट जो मुझे goodwill के पर्पज के लिए चाहिए। इसका मतलब गंगाधर ही शक्तिमान नहीं है, हमें दो दो चीजें चाहिए, हमें दो दो चीजों की जरूरत है। एक प्रॉफिट तो वो होगा जो प्रॉफिट एंड लॉस वाला प्रॉफिट होगा, और एक प्रॉफिट हमें वो निकालना पड़ेगा जो goodwill वाला प्रॉफिट होगा। इसका मतलब पी एंड एल वाला प्रॉफिट और goodwill वाला प्रॉफिट दोनों अलग हैं। प्रोफेशनल लेवल पे goodwill वाले प्रॉफिट को बेटा बोल देते हैं एफ एम पी। प्रोफेशनल लेवल पे goodwill वाले प्रॉफिट को हम बोल देते हैं F M P. F M P मतलब फ्यूचर मेंटेनेबल प्रॉफिट, ऐसा प्रॉफिट जिसको मैं फ्यूचर में भी मेंटेन कर पाऊं, ऐसा प्रॉफिट जिसको मैं फ्यूचर में भी मेंटेन कर पाऊं। ऐसा, ऐसा प्रॉफिट नहीं कि जो आज हो गया और कल को होने की उसकी कोई उम्मीद नहीं है। आज हो गया, कोई भी रीज़न रहा या कोई भी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कंडीशन मेरे सामने आ, आ गई या कोई भी नॉन रिकरिंग नेचर का ऐसा इवेंट मेरे सामने आया जिससे मुझे प्रॉफिट या लॉस हुआ, तो वो मेरे प्रॉफिट को इफेक्ट कर रहा है, वो मेरे पी एंड एल वाले प्रॉफिट को इफेक्ट कर रहा है, लेकिन वो मेरी goodwill को इफेक्ट नहीं करेगा। तो अब हमने यही समझना है कि जो पी एंड एल वाला प्रॉफिट है और जो goodwill वाला प्रॉफिट है, उन दोनों के बीच में क्या डिफरेंस है। अगर क्वेश्चन में पी एंड एल वाला प्रॉफिट दे रखा है सर, तो हम goodwill वाला प्रॉफिट कैसे निकालेंगे? goodwill वाला प्रॉफिट मतलब F M P, future maintainable profit, ठीक है। तो कैसे निकलेगा वो प्रॉफिट, उसी का हमें आपसे चर्चा करना है कि कैसे निकालेंगे। तो मैं यहाँ लिख लेता हूँ, मैं यहाँ लिख लेता हूँ पी एंड एल वाला प्रॉफिट, कैसा प्रॉफिट, पी एंड एल वाला प्रॉफिट, और मैं इधर लिख लेता हूँ goodwill वाला प्रॉफिट। हम तो आसान भाषा में समझते हैं, पी एंड एल वाला प्रॉफिट और goodwill वाला प्रॉफिट, इन दोनों के बीच में ये जो दूरी है ये खत्म करनी पड़ेगी। पी एंड एल वाला प्रॉफिट तो ये बताता है कि हमने कुल नेट प्रॉफिट कितना अर्न किया, ये केवल ये बताता है कि हमने कुल कितना नेट प्रॉफिट अर्न किया। ये बताता है कि उसमें से कितना प्रॉफिट goodwill पर इंपैक्ट करता है, कितना प्रॉफिट goodwill पर इंपैक्ट करता है, ये बात करता है कि उसमें से कितना प्रॉफिट goodwill पर इंपैक्ट करता है, ये ये बात करता है, साधारण सी बात करता है। तो मतलब साफ है, मतलब साफ है कि सारा प्रॉफिट तो goodwill को इंपैक्टेड नहीं करता है। इस प्रॉफिट के अंदर दो तरीके के पार्ट हो गए, एक तो वो पार्ट हो गया जो goodwill पर इंपैक्ट डालता है, goodwill पर इंपैक्ट डालता है, एक वो प्रॉफिट हो गया जो goodwill से रिलेटेड नहीं है, जो goodwill से रिलेटेड नहीं है। इसका मतलब पी एंड एल वाला प्रॉफिट दो चीज़ों से मिलकर बना है, एक तो goodwill पर इंपैक्ट डालने वाला प्रॉफिट और एक वो प्रॉफिट जो goodwill से रिलेटेड नहीं है या goodwill पर इंपैक्ट नहीं डालता है। इन दोनों को मिलाकर ये प्रॉफिट बना है। ठीक है मेरे बच्चा, फॉर एन एग्जाम्पल मैं मान लेता हूं टोटल प्रॉफिट चालीस हजार का है, जिसमें से तीस हजार का प्रॉफिट goodwill पर इंपैक्ट डालता है और दस हजार का प्रॉफिट goodwill पर इंपैक्ट नहीं डालता है। तो क्वेश्चन में क्या होगा, आपको ये तीस हजार नहीं देगा कि ये प्रॉफिट डायरेक्ट है जो goodwill पे इंपैक्ट डालता है, हो सकता है दे भी रखा हो, लेकिन जिसमें प्रॉफिट की adjustment होगी उसमें आपको ये गिवन नहीं होगा। अब ये गिवन नहीं है, आंसर आप जानते हो, goodwill पर इंपैक्ट डालने वाला प्रॉफिट इज थर्टी थाउजेंड। तो अगर मैं बोलूं ये गिवन नहीं है तो मुझे बताओ जरा कितना प्रॉफिट होगा जो goodwill पे इंपैक्ट डालेगा। तो आप कहोगे आसान है, टोटल प्रॉफिट में से माइनस कर देते हैं वो प्रॉफिट जो goodwill पर इंपैक्ट नहीं डालता है। भाई चालीस हजार का टोटल प्रॉफिट है, उस प्रॉफिट में कुछ हिस्सा goodwill को इंपैक्ट करता है यानी कि goodwill जनरेट करता है, कुछ हिस्सा goodwill जनरेट नहीं करता है। तो क्या करें, तो ऐसा करते हैं ना, जो goodwill को जनरेट नहीं करता है उसको माइनस कर देते हैं। देखो, या तो डायरेक्ट हमें वो प्रॉफिट दे रखा हो जो goodwill को इंपैक्ट करता हो यानी कि goodwill जनरेट करता हो तो ले लेंगे, नहीं दे रखा होगा तो पी एंड एल वाले प्रॉफिट में से, नेट प्रॉफिट में से हम माइनस कर देंगे वो वाला प्रॉफिट जो goodwill को इंपैक्ट नहीं करता है। इसका मतलब यहां से अगर मुझे यहां आना है और मैंने कहा हे प्रॉफिट तुझे मैं बदल दूंगा, तुझे मैं गंगाधर से शक्तिमान बना दूंगा, तुझे मैं प्रॉफिट से पी एंड एल वाले प्रॉफिट से goodwill वाला प्रॉफिट बना दूंगा, तो क्या करना पड़ेगा, जितना टोटल प्रॉफिट था उसमें से माइनस कर देंगे, माइनस कर देंगे उतना प्रॉफिट जो इंपैक्ट नहीं डालता है, उतना प्रॉफिट जो इंपैक्ट नहीं डालता है, ऐसे लिख देता हूं मैं समझने के लिए। तो कितना प्रॉफिट, चालीस हजार, कितना इंपैक्ट नहीं डालता है दस हजार, तो कितना आया तीस हजार। सर एक डाउट है। हाँ मेरे बच्चा पूछ, मैं डाउट के लिए ही यहाँ हूं। क्या क्वेश्चन में आजकल ऐसे लिखा आएगा, ये इंपैक्ट डालता है, ये इंपैक्ट नहीं डालता? क्या हम पेपर में ये लिखने वाले हैं टोटल प्रॉफिट माइनस उतना प्रॉफिट जो इंपैक्ट नहीं डालता? ना मेरे मुन्ना, मैंने कब कहा मेरे बच्चा तू ये लिखने वाला है? मैं तो समझा रहा हूं, मैं तो एक साधारण भाषा में समझा रहा हूं। उसके बाद मैं प्रोफेशनल वर्ड यूज करना स्टार्ट कर दूंगा। अभी समझाने के लिए मैं ऐसे ऐसे वर्ड यूज कर रहा हूं कि टोटल प्रॉफिट में से उतना प्रॉफिट जो इंपैक्ट नहीं डालता माइनस कर देंगे। पेपर में उन ट्रांजैक्शन का नाम दे रखा होगा मेरे बच्चा जो goodwill जनरेट नहीं करती हैं, या प्रॉफिट का वो पार्ट जो goodwill जनरेट नहीं करता है, तुझे वो समझना पड़ेगा, तुझे वो नाम याद रखने पड़ेंगे। उसके बाद, उसके बाद आप उन चीज़ों को प्लस माइनस करोगे तो उतना इम्पैक्ट नहीं डालता है ऐसे नहीं आएगा। हमें देखना पड़ेगा वो कौन सी चीज़ें हैं जो इम्पैक्ट नहीं डालती हैं। ठीक है मेरे बच्चा, यानी कि जो प्रॉफिट निकालने में क्या यूज करी होंगी हमने, ट्रांजैक्शन। अकाउंटिंग में कौन सी ट्रांजैक्शन यूज करते हैं जी, मॉनेटरी ट्रांजैक्शन। इसका मतलब प्रॉफिट निकालने में जो मॉनेटरी ट्रांजैक्शन है, इसका मतलब प्रॉफिट निकालने में जो मॉनेटरी ट्रांजैक्शन है, इसका मतलब प्रॉफिट निकालने में जो मॉनेटरी ट्रांजैक्शन है उनमें से कुछ ट्रांजैक्शन ऐसी होंगी जो for the purpose of goodwill useful नहीं है। पी एंड एल निकालने के लिए तो वो बहुत यूजफुल हैं, लेकिन goodwill वाले प्रॉफिट के लिए वो यूजफुल नहीं है। तो क्या करेंगे, उनको ठीक कर देंगे, उनको ठीक कर देंगे। सर अगर ऐसा था, हमें पता था goodwill वाला प्रॉफिट अलग होता है, तो फिर हमने उसी प्रॉफिट को टोटल प्रॉफिट क्यों नहीं माना? कैसी बात करते हो बेटा। बिजनेस को प्रॉफिट जो होता है, बिजनेस को प्रॉफिट जो होता है as per accounting standard five net profit, हालांकि नेट प्रॉफिट की valuation में अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फोर की भी उतनी ही इंपॉर्टेंस है, प्रायर पीरियड ट्रांजैक्शन का adjustment भी होता है। अब मैं एज पर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फाइव के हिसाब से बात करता हूँ। अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फाइव कहता है प्रॉफिट में हम normal profit और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम से होने वाला प्रॉफिट भी कंसीडर करते हैं, चाहे वो रिकरिंग नेचर का हो चाहे वो नॉन रिकरिंग नेचर का हो, दोनों तरीके के प्रॉफिट को हम कंसीडर करते हैं। इसका मतलब एक एंटरप्राइज जब अपना प्रॉफिट काउंट करता है तो वो रिकरिंग नेचर की ट्रांजैक्शन और नॉन रिकरिंग नेचर की ट्रांजैक्शन दोनों को मिलाकर एक प्रॉफिट निकालता है। मुसीबत तब आती है जब उसको अगर भविष्य में, फ्यूचर में अपनी goodwill की valuation करनी पड़ गई। अब क्वेश्चन ये भी आता है कि goodwill की valuation की नीड कब अराइज होगी। तो मेरे बच्चा जहां ट्रीटमेंट ऑफ goodwill समझाऊंगा वहां पे ये क्वेश्चन मैं कवर कर लूंगा। अभी मैं ये क्वेश्चन कवर नहीं कर रहा, अभी मैं अपने प्रॉफिट की बात कर रहा हूं। तो दिक्कत ये आई कि प्रॉफिट के बीच में जो डिफरेंस था उसको हमें फिलअप करना था। ए एस फाइव के हिसाब से जो प्रॉफिट निकलता है वो goodwill अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 26 इंटेंजिबल एसेट्स के हिसाब से नहीं है। तो हमें ए एस फाइव वाले प्रॉफिट को इंटेंजिबल एसेट्स goodwill के लिए ए एस छब्बीस के हिसाब से बदलना पड़ेगा। ए एस छब्बीस इंटेंजिबल एसेट्स की बात करता है, A S five net profit की बात करता है, तो हमें उनको क्या करना पड़ेगा, पाँच से उठ के छब्बीस पे आना पड़ेगा। तो जो भी adjustment होंगी, जो भी प्लस माइनस होंगे, उनको हमें ध्यान में रखना पड़ेगा। I hope आपने मेरी बेसिक बातें समझी होंगी कि सर आप ये कहना चाह रहे हो, आपका क्रक्स ये है कि क्वेश्चन में जो goodwill वाला प्रॉफिट निकालने के लिए जो प्रॉफिट हमें क्वेश्चन में गिवन होगा उसमें हमें कुछ प्लस माइनस करने, बस इतना समझना है। पहले समझा रहा हूँ, कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग आपकी डेवलप करने का प्रयास कर रहा हूँ, समझ में आएगा, बहुत बढ़िया मजा आएगा, वरना फिर याद करने की ट्रिक भी आपको बता दूंगा कि ये वो ट्रांजैक्शन है, रट लो ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में इससे बाहर नहीं आती। लेकिन समझने के लिए एक नई ट्रांजैक्शन अगर दे दी तो उसके लिए कॉन्सेप्चुअल फ्रेमवर्क का डेवलप होना बहुत ज़रूरी है। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू पे आपसे बात करता हूं मैं कि आपका वो कॉन्सेप्चुअल फ्रेमवर्क डेवलप रहे, इसलिए पहले लॉजिक को भी ध्यान से समझेंगे मेरे बच्चा, ठीक है मेरे बच्चा। तो मेरे बच्चा प्रॉफिट अर्न करने में हेल्प होती है अकाउंटिंग ट्रांजैक्शंस की। किसकी हेल्प होती है अकाउंटिंग ट्रांजैक्शन? जो हमारी मॉनेटरी होती हैं, मॉनेटरी इन नेचर। कैसी ट्रांजैक्शन होती है हमारी? Monetary in nature. ये क्या हो गया? ये बेटा ये डॉक्टर बनना चाहता था मैं, मैंने आपको बता रखा है मैं डॉक्टर बनना चाहता था, तो बीच बीच में मैं डॉक्टर वाली लैंग्वेज यूज़ करूंगा, कोई इतना बड़ा वर्ड नहीं है मॉनेटरी, आप अच्छे से समझते हैं। ट्रांजैक्शन कैसी होती है? मॉनेटरी। दो तरीके की ट्रांजैक्शन होती है, ध्यान देना बेटा, मैं वो कैपिटल रिवेन्यू के बेसिस पे नहीं समझा रहा, मैं अपने goodwill के हिसाब से फ्रेमवर्क जनरेट कर रहा हूँ, इसलिए ढंग से सुनना। दो तरीके की ट्रांजैक्शन मैं यहाँ पे क्रिएट कर रहा हूँ बेटा, प्लीज़ बी केयरफुल, मेरी बात को समझने का प्रयास करना कि मैं कहना क्या चाह रहा हूँ। बेटा एक तो वो ट्रांजैक्शन होती हैं जिनसे हमारा प्रॉफिट बढ़ जाता है, प्रॉफिट को इम्पैक्ट करने वाली, प्रॉफिट निकालने में दोनों यूजफुल होती हैं। एक वो ट्रांजैक्शन होती हैं जिनसे हमारा प्रॉफिट घट जाता है। दो तरीके की ट्रांजैक्शन होती हैं जनरली, इनको हम बोलते हैं इनकम या प्रॉफिट भी बोलते हैं, प्रॉफिट हो गया डायरेक्ट। इनको हम बोलते हैं एक्सपेंसेस या लॉसेस, जिनसे प्रॉफिट कम हो जाता है। भाई प्रॉफिट निकालने में खर्चों को माइनस कर देते हैं ना, मैं अपने हिसाब से अप, अपनी अंडरस्टैंडिंग के हिसाब से लेके चल रहा हूं, बिल्कुल यूनिक तरीके से, अपना तरीका है, अपने हिसाब से बताऊंगा मैं तो। यानी कि ट्रांजैक्शन प्रॉफिट को बढ़ाने वाली, घटाने वाली, प्रॉफिट को घटाने वाली ट्रांजैक्शन एक्सपेंसेस लॉस होती है, प्रॉफिट को बढ़ाने वाली ट्रांजैक्शन इनकम या प्रॉफिट होती है। ठीक है, बात समझ रहे हो? तो यानी कि यहां पर मैं बात करूंगा एक तरफ इनकम और प्रॉफिट की और एक तरफ बात करूंगा एक्सपेंसेस और लॉसेस की। ये एक फ्रेमवर्क हो गया मेरी तरफ से। साथ में इन दोनों को कवर करते हुए मैं एक बात और बोलूंगा कि मेरे बच्चा अब जो ट्रांजैक्शन का नेचर होता है, चाहे वो प्रॉफिट को बढ़ाने वाली हो यानी कि इनकम हो या प्रॉफिट्स हो, चाहे वो प्रॉफिट को घटाने वाली हो, एक्सपेंसेस हो या लॉसेस हो, अब वो ट्रांजैक्शन भी दो तरीके की हो सकती है। कोई बड़ी बात नहीं कर रहा। प्रॉफिट किससे बढ़ेगा जी? इनकम हो रही है प्रॉफिट बढ़ रहा है जी, लॉसेज हो रहे हैं, एक्सपेंसेस ज़्यादा हो रहे हैं, प्रॉफिट घट रहा है। तो कोई नई बात तो बताई नहीं है, ऐसा तो है नहीं कोई नया टाइप बता दिया, समझाने के लिए बता रहा हूँ। प्रॉफिट बढ़ता है जी इनकम से, प्रॉफिट घट जाता है जी खर्चों से, ठीक है। इसमें कोई कोई नई बात, ऐसी खतरनाक बात तो नहीं है मेरे बच्चा। जल्दी से टाइप यस करो अगर आप बोल रहे हो नहीं कुछ नहीं है, आसान सी चीज़ें समझ में आ गई पक्का पक्का। तो कुछ ट्रांजैक्शन को मैं नाम दे, दे देता हूँ यहाँ पर कि वो ट्रांजैक्शन जो हमारी नॉर्मल नेचर की है, कैसे नेचर की है? नॉर्मल नेचर की है, या मैं ये बोलूँ उसी के साथ में प्लस लगा के कि नॉर्मल बोल दूँ उनको, या ये कह दूँ मेरे बच्चा वो रिकरिंग नेचर की हैं। तो नॉर्मल नेचर की हैं या रिकरिंग नेचर की, ठीक है। कैसे नेचर की हैं ट्रांजैक्शन? या तो वो नॉर्मल नेचर की हैं या वो रिकरिंग नेचर की हैं। दूसरा ट्रांजैक्शन क्या है हमारी? अब नॉर्मल नेचर की हैं और नॉन रिकरिंग इन नेचर हैं। इन बातों को, इन वर्डों को, ये goodwill के लिए यूज होने वाले वर्ड्स हैं जिन पे अब आपको फोकस करना। इसका मतलब हमारी नॉर्मल नेचर की ट्रांजैक्शन, रिकरिंग नेचर की ट्रांजैक्शन, दूसरा हमारी अब नॉर्मल नेचर की ट्रांजैक्शन या नॉन रिकरिंग नेचर की ट्रांजैक्शन, ठीक है। इन दोनों को एक भी बोल सकते हैं। मैं जहां पर वर्ड यूज करूं अब नॉर्मल, तो आप समझ जाएं कि अब नॉर्मल और रिकरिंग की बात साथ साथ करूंगा, क्योंकि एक ही तरीके का होता, बस नाम अलग अलग हमने ना इनके लिए हुए हैं कि कहीं अब नॉर्मल का नाम जनरली पेपर में डायरेक्ट अब नॉर्मल का नाम ही यूज कर देता, तो इसलिए इस वर्ड को लिखना जरूरी सा हो जाता है, ठीक है मेरे बच्चा, इसलिए यहाँ लिख दिया। साथ में एक चीज और सुन के चलें, अगर मैं बोलूँगा नॉर्मल तो आप समझ आना रिकरिंग नेचर की, ठीक है। आप ऐसे भी समझ सकते हैं, मतलब वो ट्रांजैक्शन जो बिजनेस में रेगुलर नेचर की ट्रांजैक्शन, रिकरिंग का मतलब वो ट्रांजैक्शन जो बिजनेस में रेगुलर नेचर की ट्रांजैक्शन है, यानी कि वो ट्रांजैक्शन जो बार बार होती हैं और बार बार होने वाली चीज़ों के लिए ही, बार बार मैं सेल्स कर रहा हूँ, बार बार ये हो रहा है, बार बार वो हो रहा है, बार बार मैं यहाँ से पैसा कमा रहा हूँ, मेरा मेन एक्टिविटी, कोर एक्टिविटी यही है, यहीं से मैं पैसे कमाता हूँ, तो उस बार बार होने वाली एक्टिविटी को तो बिजनेस बोलते हैं। Business is a continuous activity. तो बार बार मतलब जो रेगुलर नेचर की है, नॉन रिकरिंग मतलब जो बार बार नहीं है, जो नॉन रेगुलर है, कभी कभार हो जाता है, चाहे वो खर्चा हो चाहे वो इनकम हो। रेगुलर नेचर में फिर से वही बात बार बार हो जाता है, चाहे वो इनकम हो चाहे वो एक्सपेंसेस हो। इसका मतलब नॉर्मल नेचर और रिकरिंग नेचर, इसके अंदर भी वो चीज़ें हो सकती हैं जो प्रॉफिट को बढ़ाएं या प्रॉफिट को घटाएं। साथ ही अब नॉर्मल नेचर और नॉन रिकरिंग नेचर के अंदर भी वो दो बातें हो सकती हैं जो प्रॉफिट को बढ़ाएं या जो प्रॉफिट को घटाएं। सिंपल, कोई नई बात नहीं बता रहा मेरे बच्चा, सिंपल सिंपल सी बात बता रहा हूँ, आसान आसान शब्दों में बता रहा हूँ, आप अच्छे से समझ गए होंगे। यानी कि हम आपकी बातों को सर पकड़ना स्टार्ट कर चुके हैं, आप हमें घुमा फिरा के adjustment पे ला रहे हो कि हमें करना क्या। हाँ मेरे बच्चा, मेरा मोटिव ही वही है कि जो ट्रांजैक्शन है हमें चेक करना है कि वो ट्रांजैक्शन नॉर्मल नेचर की है या अब नॉर्मल नेचर की है। पहले मैं कुछ रूल लिख देता हूँ, ध्यान देना, कुछ रूल लिख देता हूँ, कुछ कॉन्सेप्ट लिख देता हूँ, या इनको बोल दो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट लिख देता हूँ जिनको आप समझ के चलेंगे। पहली चीज, जो नॉर्मल नेचर की ट्रांजैक्शन है, नॉर्मल नेचर ट्रांजैक्शंस, चाहे नॉर्मल नेचर ट्रांजैक्शन में एक्सपेंसेस से रिलेटेड ट्रांजैक्शन हो या इनकम से रिलेटेड ट्रांजैक्शन हो, एक्सपेंसेस के साथ लॉस को कवर करके चलेंगे, इनकम के साथ प्रॉफिट को कवर करके चलेंगे। होता क्या है, एक्सपेंसेस से प्रॉफिट घटता रहता है और इनकम से प्रॉफिट बढ़ता रहता है, ये आप अच्छे से जानते हो, इससे पहले मैंने यही बताया। तो जो बेटा नॉर्मल नेचर की ट्रांजैक्शन है वो goodwill के पर्पज के लिए अलाउ है, वो सही है। यानी कि जो हमने प्रॉफिट एंड लॉस से प्रॉफिट निकाला है, जो हमने प्रॉफिट एंड लॉस से प्रॉफिट निकाला है, उसके अंदर जो हमने नॉर्मल ट्रांजैक्शन ली हैं वो बिल्कुल सही ली हैं, उनसे goodwill जनरेट होती है, तो इसमें कोई छेड़ाखानी करने की ज़रूरत नहीं है। फिर से बोलता हूँ, goodwill की valuation करने में नॉर्मल नेचर की ट्रांजैक्शन का यूज़ होता है। जो हमें क्वेश्चन में प्रॉफिट दे रखा है उसमें नॉर्मल नेचर की ट्रांजैक्शन ऑलरेडी इंक्लूडेड है, तो goodwill के लिए अब इन ट्रांजैक्शन का अलग से कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, ये वहाँ पहले से एड ऑन है। तो हम कहेंगे बहुत बढ़िया, ये goodwill पर इम्पैक्ट डालती हैं और आपने इनको कंसीडर कर रखा है, आपने बहुत बढ़िया कर रखा है, बहुत बढ़िया कर रखा है, क्लैपिंग फॉर you, आपने हमारा काम आसान कर दिया। नॉर्मल नेचर की ट्रांजैक्शन हमें goodwill की valuation करने के लिए जो प्रॉफिट लेते हैं वो लेनी होती हैं। मैं goodwill की valuation के लिए ऐसी ट्रांजैक्शन को लेता, आपने पहले से ले रखी है तो आपने बड़ा अच्छा कर दिया, मेरा काम बचा दिया जी, मुझे कुछ करने की जरूरत नहीं है। नॉर्मल नेचर की ट्रांजैक्शन अब ये मत कहना क्या होती हैं, चलो मैं लिख देता हूं, वेजेस सैलरी, जानते हैं ना ये, बस ये सारे वर्ड, वेजेस, सैलरी, ठीक है, ऐसे लिख देता हूं। चलो डायरेक्ट एक्सपेंसेस, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस, ठीक है, इधर लिख देता हूं इनकम में, इनकम कहां से कमाता है बिजनेस, रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन, ठीक है, एटसेट्रा। समझ रहे हो ना? तो ये क्या है, ये वो चीजें हैं जो goodwill की valuation को इम्पैक्ट करती हैं, प्रॉफिट निकालने में हमने यूज की हुई है, तो आपने जी बहुत बढ़िया किया हुआ है। हमें भी, हमें भी प्रॉफिट निकालने में, goodwill का प्रॉफिट निकालने में इनका यूज है, और आपने जो प्रॉफिट दिया हुआ है उसमें आपने इनका यूज कर रखा है, तो जी बहुत बढ़िया कर रखा है। लेकिन इंपॉर्टेंट पॉइंट, अगर यहाँ पे मैं एक इंपॉर्टेंट बात लिखता हूँ, इसका मतलब अगर इन चीज़ों को हमने पहले से ही, ध्यान देना, ऑलरेडी इंक्लूडेड, पहले से ही इंक्लूडेड हैं, तो हमें इनका कुछ भी नहीं करना है, अगर दे भी रखी है तो भी। फिर से बोल रहा हूं, जैसे वो बोल रहा है कि प्रॉफिट में जो हमने प्रॉफिट निकाला है उसमें हमने वेजेस की ट्रांजैक्शन को इंक्लूड किया हुआ है। इसका मतलब जैसे एक हज़ार की मैंने वेजेस की पेमेंट की थी तो प्रॉफिट को उसने एक हज़ार से कम किया हुआ है, इस ट्रांजैक्शन के इम्पैक्ट को उसने इंक्लूड किया हुआ, हम कहेंगे जी बढ़िया किया हुआ है। अगर हम goodwill की valuation के लिए प्रॉफिट निकालते, आपने नहीं निकाला होता, हमें निकालना पड़ता तो हम भी इंक्लूड करते, आपने भी कर रखा, मजे आ गए जी, कुछ करने की जरूरत नहीं है। हमने कहा goodwill की valuation के लिए सैलरी जी हम लोगों ने तो इंक्लूड कर रखी है, पी एंड एल निकालने में क्या goodwill की valuation के लिए भी ये इंक्लूड होती है? हमने कहा जी हाँ इंक्लूड होती है। हमने माइनस कर रखी है, आपने बढ़िया माइनस कर रखी है जी। goodwill की valuation करने के लिए हमने भी माइनस करनी होती है, हमने करना था आपने कर दिया, बिल्कुल बढ़िया कर दिया जी। इसका मतलब सोचो, अब मैं कहना क्या चाह रहा हूँ, मैं ये कहना चाह रहा हूँ goodwill के लिए हम सारा प्रॉफिट अलग से नहीं निकालेंगे, अपनी मेहनत क्यों डबल करेंगे, अपनी मेहनत क्यों डबल करेंगे। जो हमने पी एंड एल वाला प्रॉफिट निकाल रखा है, जो हमने पी एंड एल वाला प्रॉफिट निकाल रखा है, सीधा उसको उठाएंगे और उस प्रॉफिट में देख लेंगे कि क्या ऐसी चीज है जो अलाउ नहीं करनी थी और हमने कर रखी है, तो उनको एडजस्ट कर देंगे। जो चीज अलाउ होनी ही थी goodwill के हिसाब से भी और पी एंड एल के हिसाब से भी, और उनको इंक्लूड ही किया हुआ है, तो मजा कर रखा है जी, मजा खड़ा कर दिया जी। अब कुछ करने की जरूरत नहीं, कछु नहीं करने की जरूरत। अब आपने कर रखो, हमें भी करना था, ठीक कर रखो है, अब कोई जरूरत नहीं है, तो टेंशन काहे की लेना बेचा, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। हमने कहा जी रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन ले रखा है हमने, हमने कहा जी ठीक ले रखा है, रेगुलर नेचर का है, हम भी लेते जी, हमने प्रॉफिट में जोड़ रखा है जी, सही जोड़ रखा है, हमें भी जोड़ना था, तो हमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। हालांकि पेपर में ये वाली बात नहीं गिवन होती है, लेकिन मेरे बेटा एक नंबर में ऐसे क्वेश्चन हिट कर सकता है, इसलिए मैं बताकर चल रहा हूँ, कोई नहीं बताता ये वाली बात। सिंपल क्या करते हैं, रट्टाफिकेशन सब लोगों ने कर रखा है, मैक्सिमम टाइम में उठाते हैं, उठाकर क्या कर देते हैं, मैं सेलेक्टेड लोगों की बात कर रहा हूँ, मैं सबको कंसीडर नहीं कर रहा यहाँ पे। बहुत क्रिएटिव लोग हैं जो अपने हिसाब से निकाल कर चलते हैं, हमारी तरह बहुत सारे लोग बचे हुए हैं अभी। तो हमने करना क्या है, हमने यही करना है कि जी अगर कंसीडर कर रखा आपने भी और हमने भी करना था तो कोई बात नहीं जी, मौज आ गया, आप कुछ करने की जरूरत नहीं है। इस बात को हम ध्यान में रखकर चलेंगे। ऑलरेडी इंक्लूडेड है, अच्छा है, चाहे प्लस हो रखी हो चाहे माइनस हो रखी हो। इंक्लूडेड का मतलब मेरा ये नहीं है प्लस से, इंक्लूडेड का मतलब है प्लस होनी थी तो प्लस कर रखी है, माइनस होनी थी तो माइनस कर रखी है। इस वर्ड को भी समझें, कुछ बच्चे इंक्लूड करने का मतलब समझते हैं प्लस कर रखी है, बेटा नेचर के हिसाब से है। ट्रांजेक्शन प्लस होने वाली है तो प्लस प्लस कर रखी है, माइनस होने वाली है तो माइनस कर रखी है। इंक्लूड का मतलब ये कभी नहीं है कि प्लस कर रखी है। कुछ बच्चे रट लेते हैं अकाउंटिंग मार्क मीच के जी इंक्लूड कर रखी है मतलब प्लस कर रखी है, ना। नेचर का अपना इफेक्ट होता है, ट्रांजैक्शन के नेचर का अपना इफेक्ट होता है। प्रॉफिट में क्या प्लस होगा, इनकम प्लस होगी, तो मैंने कहा कि हमने ये वाली इनकम इंक्लूड कर रखी है तो प्रॉफिट में प्लस कर रखी है। हमने कहा ये वाला एक्सपेंसेस हमने प्रॉफिट में इंक्लूड कर रखा मतलब प्रॉफिट में से माइनस कर रखा है, तो इस चीज़ को भी थोड़ा पकड़ के चलें। तो अगर ये चीज़ें ऑलरेडी इंक्लूडेड हैं प्रॉफिट के अंदर तो हम इग्नोर कर देंगे, हमें इन्हें सही करने की जरूरत नहीं है। जैसे उसने कहा कि goodwill की valuation करने के लिए जो हम प्रॉफिट निकालते हैं, क्या उसमें salary, wages, direct indirect expenses हमारे लिए यूजफुल होते हैं? हम कहेंगे हाँ जी, कंसिडर करते हैं कि goodwill की valuation करने के लिए रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन की नीड होती है, हाँ जी बिल्कुल होती है, इसलिए मैं बता रहा हूँ। वहाँ पूछेगा रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन की नीड होती है, आप कहोगे हमें तो बताया था नॉर्मल ट्रांजैक्शन, अब नॉर्मल ट्रांजैक्शन प्लस माइनस करते हैं, ये नहीं लेते, इसके बारे में नहीं बताएगा। मेरे बच्चा इसके बारे में इसलिए नहीं बताया गया क्योंकि ये ऑलरेडी ले रखी होती है और goodwill के हिसाब से भी लेनी होती है। तो जब ऑलरेडी ले रखी है तो बताने की जरूरत नहीं समझी टीचर ने, लेकिन सीबीएसई ने घुमा के पूछ दिया क्वेश्चन कि क्या रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन goodwill की valuation में इंक्लूड होता है। अब आपको पता ही नहीं है कि revenue from operation normal nature की ट्रांजैक्शन है और वो इंक्लूड होती है, तो फंस जाओगे। इसलिए मैंने कहा, लेकिन अगर बेटा ये इंक्लूडेड नहीं है, ये इंक्लूडेड नहीं है, अगर ये नॉट इंक्लूडेड है, मतलब, मतलब पी एंड एल जब हमने निकाला था, पी एंड एल निकालने में हो सकता है इन ट्रांजैक्शन को हम भूल गए, हो सकता है ये ट्रांजैक्शन हमसे छूट गई। बी केयरफुल मेरे बच्चा, अब मेरी इस बात को ढंग से सुनना। हो सकता है जब हमने प्रॉफिट निकाला हो तो रेगुलर नेचर की ट्रांजैक्शन, रेगुलर नेचर की ट्रांजैक्शन को वो इंक्लूड करना भूल गया हो, पी एंड एल में गलती हो गई। पी एंड एल में ऐसा नहीं करना नहीं था, पी एंड एल में करना था, लेकिन जब तक उसने पी एंड एल का अकाउंटेंट ने प्रॉफिट निकाल के हमारे पास भेजा, goodwill की valuation करने के लिए जो प्रॉफिट हमारे पास पी एंड एल से आया, उसमें एक दो नॉर्मल नेचर की ट्रांजैक्शन ऐसी थी जो उस अकाउंटेंट से रह गई।
goodwill की valuation करने के लिए वो ट्रांजैक्शन लेनी होती हैं, पी एंड एल की valuation करने के लिए भी वो ट्रांजैक्शन लेनी होती हैं। तो ये कर दी अकाउंटेंट ने गलती, तो सर अकाउंटेंट अपनी गलती को ठीक करेगा। अरे तो अकाउंटेंट अपनी गलती ठीक करेगा, अकाउंटेंट भाड़ में जाए। हम यहाँ goodwill की valuation कर रहे हैं, हम अपनी बात करेंगे। तो यहाँ पे मैं प्रॉफिट ठीक कर, नहीं करने बैठ जाऊंगा कि मैं प्रॉफिट करेक्ट करूंगा, मैं goodwill के हिसाब से प्रॉफिट ठीक कर लूंगा, अपना प्रॉफिट ठीक कर लूंगा जितना मुझे चाहिए। हमने कहा भाई goodwill के हिसाब से अकाउंटेंट साहब आप भूल गए, कोई बात नहीं, आप भूल गए तो हम कर देते हैं, आपने कर दिया था तो हमें जरूरत नहीं पड़ी करने की, क्योंकि हमें भी इंक्लूड करना था, प्लस वाली को प्लस करना था, माइनस वाली को माइनस करना था। आपने प्लस माइनस करके दे दिया जी, हम मजा आ गया जी, हमारे धन्य बाग हो गए जी, हमें कुछ नहीं करने पड़ेगा। अब आप भूल गए साहब, आप जोड़ना भूल गए, कोई बात नहीं जी मैं जोड़ देता हूँ। आप दस हजार रुपये जो नॉर्मल नेचर की इनकम थी जोड़ना भूल गए, वो जोड़ने थे, आपने एडमिट कर लिया, गलती हो गई, आप जोड़ना भूल गए। goodwill की valuation के लिए भी जोड़ना होता है, पी एंड एल में भी जोड़ना होता है, आप भूल गए जी मैं जोड़ लेता हूँ। नॉर्मल नेचर की ट्रांजैक्शन को भूल गया अकाउंटेंट, पी एंड एल निकालने में उससे गलती हो गई। हमने कहा कोई बात नहीं, आपसे गलती होगी, आप भी ठीक कर लेना, हम भी ठीक कर लेते हैं, हम goodwill के लिए ठीक कर लेते हैं, आप अपने पी एंड एल के लिए, अपने ए एस फाइव के लिए ठीक कर लो, हम ए एस छब्बीस के लिए ठीक कर लेते हैं। तो हमने ए एस छब्बीस के हिसाब से कहा अच्छा आपने इंक्लूड नहीं किया, ध्यान देना यहाँ पे, अगर वो ट्रांजैक्शन एक्सपेंसेस थी तो goodwill की valuation के लिए हम उसको लेस कर देंगे, अगर वो पहले से इंक्लूडेड नहीं है, अगर वो इंक्लूडेड सी है, ये डी नहीं है, इंक्लूडेड नहीं है तो हम उसको लेस कर देंगे, और अगर वो इनकम है हम उसको ऐड कर देंगे अगर वो इंक्लूडेड नहीं है। मैं यहाँ आपसे अब क्वेश्चन पूछने वाला हूँ, क्योंकि मैं चेक करूँगा आपकी जनरल नॉलेज कि आप कितना समझ रहे हैं, कितना ध्यान दे रहे हैं। इसलिए जल्दी से एक बार, एक बार जल्दी से समझो कि जो मैं कह रहा हूँ आपने वो मेरी बात पकड़ ली, क्योंकि मैं अभी आपकी जनरल नॉलेज चेक करने लग जाऊंगा, एक सेकंड नहीं लगाऊंगा चेक करने में। इसलिए जल्दी से जल्दी से, पहले से इंक्लूडेड है तो goodwill के लिए हमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। अकाउंटेंट साहब ने गलती कर दी, नॉर्मल नेचर की ट्रांजैक्शन को इंक्लूड करना भूल गए अकाउंटेंट साहब। क्या भूल गए? एक्सपेंसेस है कोई जिसको वो यूज करना भूल गए, माइनस करना भूल गए, कोई बात नहीं। ए छब्बीस के लिए मैं माइनस कर लेता हूँ। सर अकाउंटेंट साहब को भी करना था तो वो कर लेंगे, वो एस पाँच के हिसाब से कर लेंगे। मैं अभी एस छब्बीस के हिसाब से goodwill पढ़ रहा हूँ तो मैं एस छब्बीस के हिसाब से माइनस कर देता हूँ। अकाउंटेंट साहब इनकम जोड़ना भूल गए, कोई बात नहीं, मैं जोड़ देता हूँ, लेकिन कौन से नेचर की? नॉर्मल नेचर की। कौन से नेचर की? रिकरिंग नेचर की। कौन से नेचर की? नॉर्मल नेचर की ट्रांजैक्शन। कौन से नेचर की? रिकरिंग नेचर की ट्रांजैक्शन। इनकी बात कर रहा हूं मैं, इनके हिसाब से प्लस माइनस की बात चल रही है। समझ में आया मेरे बच्चा क्या बोल रहा हूं? सिंपल सिंपल सी बात बता रहा हूं, मजा आ गया होगा। तो एक भाषा में रटने के लिए सर क्या बताओगे? एक भाषा में रटने के लिए बताऊंगा कि जो नॉर्मल नेचर की ट्रांजैक्शन है, अगर उनको, अगर उनको इंक्लूड नहीं किया हुआ है, अगर वो इंक्लूडेड नहीं है, अगर वो प्रॉफिट में इंक्लूडेड नहीं है, चाहे वो गलती हुई हो या कुछ भी हुआ हो, इंक्लूड नहीं किया, इंक्लूड नहीं किया, और अगर वो एक्सपेंसेस है तो for the purpose of goodwill हम उस adjustment में उसको लेस करेंगे। अगर वो हमारी इनकम है तो for the purpose of goodwill हम उस adjustment में उसको ऐड करेंगे। हमें इतनी सी बात याद रखनी है। सर अगर, अगर वो नॉर्मल नेचर का है और इंक्लूडेड है तो हम इग्नोर कर देंगे, हम कहेंगे अब आपका कुछ नहीं करना, आप पहले से जुड़े हुए हो तो अब कोई ज़रूरत नहीं है आपको जुड़ने की। अरे बेटा खुद सोचो, आप मेरी क्लास में जुड़े हुए हो पहले से और आप मैसेज करते हो सर मुझे भी जोड़ लो। अरे मेरे बेटा तुम पहले से जुड़े हुए तो हो, तो बार-बार उस मैसेज को करोगे मुझे भी जोड़ लो, मुझे भी जोड़ लो, तो मैं समझ जाऊंगा मजे ले रहे हो, तो मैं क्या कर दूंगा, इग्नोर। पेपर में क्वेश्चन क्या करेगा, ऐसे लिख के देगा कि a normal nature transaction of rupees ten thousand included into profit, मजे ले रहा है जब पहले से नॉर्मल नेचर की ट्रांजैक्शन जुड़ी हुई है। भाई मेरी क्लास में नॉर्मल नेचर का बच्चा पढ़े, जो समझना चाहता है, जो पढ़ना चाहता है, और वो पढ़ रहा है, और वो फिर कह रहा है जी मुझे जोड़ लो, मुझे जोड़ लो। अरे बेटा नॉर्मल अच्छा बच्चा है, क्लास में पहले से ऑलरेडी जुड़ा हुआ है, तो और अलग से कहाँ से जोड़ लूँ, जुड़ा तो हुआ है, मजे ले रहा है, इग्नोर करो, इग्नोर करो, मजे ले रहा, पढ़ाओ, नॉर्मल नेचर का है। समझ में आया क्या बोल रहा हूँ? सिंपल सी बात है। ऐसे ही वो प्रॉफिट में बोलेगा कि जी नॉर्मल नेचर का प्रॉफिट जुड़ा हुआ है, तो हमने कहा सही जुड़ा हुआ है, जोड़ना ही था, इग्नोर करो। वो कहेगा जी नॉर्मल नेचर का एक्सपेंसेस है, घटा हुआ है, हमने कहा सही घटा हुआ है। ऐसे कहेगा कि आप मुझे बताओ आप क्या करोगे, वेजेस ऑलरेडी इंक्लूडेड है, तो जो आप goodwill के लिए प्रॉफिट निकालोगे बताओ क्या करोगे, goodwill के लिए जो प्रॉफिट निकालोगे उसमें क्या करोगे, आपसे पूछता हूं। वेजेस ऑलरेडी इंक्लूडेड है प्रॉफिट में, तो goodwill की valuation के लिए आपको अलग से बता रहा है कि वेजेस इंक्लूडेड है, तो बताओ आप क्या करोगे, आप क्या कहोगे, इग्नोर। क्यों इग्नोर कर देंगे, क्योंकि ऑलरेडी इंक्लूडेड है तो फिर से करने की जरूरत नहीं है। चलो जी <coughs> दूसरी से, अ, ट्रांजैक्शन देता हूं, कहता है सैलरी इंक्लूडेड है, आप क्या कहोगे, इग्नोर। तीसरे में वो बोलता है ध्यान देना, ध्यान देना, फिर से बोलता है वो, कहता है salary not included, salary included नहीं है, तो आप क्या कर दोगे, लेस कर दो।
प्रॉफिट से। लेस क्यों कर रहे हैं? क्योंकि खर्चा है, लेस होना होता है। अकाउंटेंट साहब भूल गए तो हम माइनस कर देंगे। खर्चा है, माइनस होना होता है, अकाउंटेंट साहब भूल गए तो हम माइनस कर देंगे। बी केयरफुल बेटा, ऐसे बोलने लग जाएगा सैलरी इंक्लूडेड नहीं है, हमने कहा हमने इंक्लूड कर दी। तो अगर ऐसे बोलने लग जाए कि भूल गए, wages not included, wages included नहीं है, तो बताओ क्या करोगे? हम करेंगे लेस फ्रॉम प्रॉफिट, प्रॉफिट से लेस कर देंगे। आगे बोलेगा, कहेगा एक normal profit है और normal profit इंक्लूडेड नहीं है, मतलब एक्सक्लूडेड है, normal profit एक्सक्लूडेड है, तो हम कहेंगे जी इंक्लूड करना था, normal profit है इंक्लूड करना था, एक्सक्लूड क्यों कर दिया, गलत एक्सक्लूड करा है। तो प्रॉफिट को क्या करते हैं, इनकम को प्रॉफिट को क्या करते हैं, इनकम हो या प्रॉफिट हो क्या करते हैं, ऐड। तो हम क्या कर देंगे, ऐड इनटू प्रॉफिट, प्रॉफिट में इसको ऐड करो क्योंकि goodwill की valuation के लिए इसको लेना होता है। यहाँ से नॉर्मल नेचर ट्रांजैक्शन से मैक्सिमम टू मैक्सिमम adjustment आती ही नहीं है, लेकिन बच्चे की कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग के लिए मैं उसे बताकर चलता हूँ कि ये चीज़ वो ध्यान में रखकर चले, वरना वो फंस जाएगा, गलत हो जाएगा पेपर में, क्योंकि अगर एक नंबर में उसने एमसीक्यू हिट करा तो तुम फंस जाओगे मेरे बच्चा। तो तुम्हें बचाने के लिए ये चीज़ें मैं पहले से आपको बताने लग जाता हूँ, पहले से समझा देता हूँ आपको, ताकि आपको कोई भी इशू ना आए, ठीक है। अब किसी बच्चे के दिमाग में ये तो टेंशन नहीं आ गई सर नॉर्मल नेचर की ट्रांजैक्शन क्या होती है, पूरी ग्यारहवीं क्या करा है मेरे बेटा, पूरी ग्यारहवीं में यही तो बताया है, रिकरिंग नेचर की ट्रांजैक्शन, नॉर्मल नेचर की ट्रांजैक्शन, यही तो समझाया जाता है पूरी इलेवेंथ स्टैंडर्ड में। फिर भी अगर नहीं पता है तो एक लाइन में याद रखें, वो ट्रांजैक्शन जो ईयर टू ईयर रिपीट होती हैं, वो ट्रांजैक्शन जो रेगुलेट होती हैं ईयर टू ईयर, वो ट्रांजैक्शन जिनकी डे टू डे फ्रिक्वेंसी होती है, वो ट्रांजैक्शन जो with in a year repeat होती ही रहती हैं, जिस तरीके से आपकी करंट एसेट्स हुआ करती थी, जिस तरीके से आपकी करंट एसेट्स हुआ करती थी, करंट एसेट्स भी तो क्या थी, ईयर टू ईयर क्या होती रहती थी, रोटेट होती रहती थी, कैश में कन्वर्ट होती रहती थी, यही तो था। इसी तरीके से मेरे बच्चा जो नॉर्मल नेचर की ट्रांजैक्शन होती हैं वो year to year regular nature में प्रॉफिट जनरेट करके देती हैं। वो रिवेन्यू नेचर की ट्रांजैक्शन होती हैं जो क्या करके देती हैं आपको, प्रॉफिट जनरेट कर कर देती हैं, रेगुलरली प्रॉफिट जनरेट कर कर देती हैं, जिनकी फ्रिक्वेंसी ईयर टू ईयर होती है। हो सकता है डे टू डे भी हो, हो सकता है, वीकली हो, हो सकता है दस दिन में, बीस दिन में, पच्चीस दिन में, यानी कि बिजनेस आपका उनके ऊपर बेस्ड है।
वही हैं जो रिवेन्यू नेचर की इनकम जनरेट करती हैं, वहीं से प्रॉफिट निकल कर आता है। तो वो ट्रांजैक्शन जो रेगुलर नेचर की होती हैं, रिवेन्यू रेगुलर नेचर की होती हैं, उन ट्रांजैक्शन को हम नॉर्मल नेचर की ट्रांजैक्शन बोलते हैं। देखो मैं केवल यहाँ प्रॉफिट की बात कर रहा हूँ इसलिए वर्ड यूज कर रहा हूँ रिवेन्यू, क्योंकि प्रॉफिट क्या होता है हमारा रिवेन्यू नेचर के इनकम से माइनस करते हैं रिवेन्यू नेचर का एक्सपेंसेस, ठीक है, उसके बाद जो निकल कर आता है वो निकल कर आता है हमारा प्रॉफिट। कुछ, कुछ है बीच चीजें हैं ऐसी, कुछ ऐसी एग्जेम्पशंस हैं या कुछ ऐसी छूटें हैं जो एक दो चीज़ें हैं, जैसे डेफर्ड रेवेन्यू नेचर के लॉसेज होते हैं, कैपिटल नेचर के लॉसेज होते हैं जो राइट ऑफ करने होते हैं, तो कुछ सेक्शंस हैं जो अलाउ करते हैं कि हमें कुछ और ट्रांजैक्शन को भी माइनस करना है। तो इतना अभी हमें नहीं समझना, उसमें हमें नहीं जाना, उसकी हम बात यहाँ नहीं कर रहे। हम उसी मेन जो हमारा फोकस है, जो हमारा मोटिव है, हम उसी लेवल पे आपसे बात कर रहे हैं कि भैया नॉर्मल नेचर की ट्रांजैक्शन वो हैं जो रिपीटिव नेचर से प्रॉफिट जनरेट करती हैं, नॉर्मल रिवेन्यू नेचर की ट्रांजैक्शंस होती हैं, और नॉन रिकरिंग वो होती हैं जो नॉर्मली नहीं होती, कभी-कभी हो जाती हैं। तो अगर अब मैं आपसे बात करने लग जाऊं नॉर्मल के बाद अब नॉर्मल नेचर ट्रांजैक्शन का, अभी मैंने आपसे बात क्या किया है नॉर्मल नेचर ट्रांजैक्शन का, तो अब मैं आपसे डिस्कशन करने लग जाता हूं अब नॉर्मल नेचर ट्रांजैक्शंस कि अब नॉर्मल नेचर की ट्रांजैक्शंस क्या होती हैं या कौन-कौन सी ट्रांजैक्शन होती हैं जो अब नॉर्मल नेचर की होती हैं। अब मैं आपसे इनके बारे में डिस्कशन कर लेता हूं कि कौन सी ट्रांजैक्शन होती हैं जो अब नॉर्मल नेचर की होती हैं। तो अब आपसे इसके बारे में मैं डिस्कशन करने लगता हूं। फिर से वही वाली बातें, अब नॉर्मल नेचर या नॉन रिकरिंग नेचर, इसके साथ में नॉन रिकरिंग नेचर भी आप लेके चलेंगे। तो बेटा ध्यान दें, इसमें भी वही वाली बातें हैं, या तो वो एक्सपेंसेस या लॉस होंगे। अब नॉर्मल नेचर की जो ट्रांजैक्शन है या तो वो एक्सपेंसेस लॉस वाली होगी या फिर वो हमारी इनकम वाली होगी, ठीक है। कैसी होगी? या तो एक्सपेंसेस वाली होगी या वो इनकम वाली होगी या फिर एक्सपेंसेस लॉस वाली होगी, ठीक है। ध्यान से देखना। अब इनका की कॉन्सेप्ट क्या है? goodwill कहती है कि ये goodwill के पर्पज के लिए नहीं है, मतलब ये ट्रांजैक्शन, ये ट्रांजैक्शन goodwill के पर्पज के लिए नहीं है। ये goodwill मानती है अब नॉर्मल नेचर की ट्रांजैक्शन से कोई goodwill जनरेट नहीं होती है।
कोई goodwill नहीं बनती। ये वो ट्रांजैक्शन है जो ए एस छब्बीस कहता है कि इंटेंजिबल एसेट्स में जब ए एस छब्बीस में goodwill की बात हम करते हैं तो उसके हिसाब से कि इन ट्रांजैक्शन से कोई बिजनेस की रेपुटेशन जनरेट नहीं होती। अब नॉर्मल ट्रांजैक्शन से कोई रेपुटेशन बिजनेस की नहीं बनेगी, तो ये बिजनेस की goodwill पर कोई अपना इम्पैक्ट नहीं डालेंगी। लेकिन जो हमने प्रॉफिट निकाला था, प्रॉफिट तो ये प्रॉफिट तो प्रॉफिट है, चाहे वो नॉर्मल नेचर का हो, abnormal नेचर का हो, रिकरिंग नेचर का हो, नॉन रिकरिंग नेचर का। हर आदमी चाहता है ये पता लगाना जी हमने इतने का प्रॉफिट कमा लिया, हर आदमी। लेकिन goodwill हर प्रॉफिट से नहीं बनता। फॉर एन एग्जाम्पल मैं आपसे बात करता हूँ, मेरा मेन बिजनेस है आप लोगों को पढ़ाना, मेरा बिजनेस आप लोगों को पढ़ाने का है, यानी कि मैं आपको ट्यूशन देता हूँ और उस ट्यूशन से जो मेरी अर्निंग होती है वो मेरी इनकम का मेन सोर्स है। सिंपल, जो मैं ट्यूशन से कमाता हूँ वो मेरी इनकम का मेन सोर्स है मेरे बच्चा। सोच कर देखो, मैं इसके अलावा अगर कोई साइड से कमाऊंगा, इसके अलावा साइड से कमाऊंगा तो क्या उससे मेरी कोई रेपुटेशन जनरेट हो जाएगी पढ़ाने में? मेरी पढ़ाने की रेपुटेशन किस चीज़ से जनरेट होगी? जो मैं पढ़ा रहा हूँ आपको उसी से तो मेरी पढ़ाने की रेपुटेशन आएगी। मैं आपको पढ़ाता हूँ एज अ टीचर, मेरा कंटेंट बड़ा अच्छा, लोग बच्चे मेरे से जुड़े हुए हैं, मैं अच्छा पढ़ाता हूँ, मेरी goodwill है, तभी मेरे पास रिवेन्यू आ रहा है, तभी मेरे पास पैसे आ रहे हैं, तभी मैं प्रॉफिट कमा रहा हूँ, तो इससे मेरी goodwill बनेगी। लेकिन मैं साइड में क्या करता हूँ, आस पड़ोस के लोगों में, क्योंकि बहुत बच्चों के बीच में रहता हूँ, जानकारी ज़्यादा है, तो मैं प्रॉपर्टी डीलरिंग का काम भी कर लेता हूँ। ठीक है, मैं जाट भी हूँ बाई कास्ट, तो ये, ये काम जचता भी है हम लोगों को, तो मैं डीलरिंग कर लेता हूँ। डीलिंग करने से मैं कमीशन कमाता हूँ, कमीशन कमाता हूँ तो मैं घर बहुत सारा पैसा लेके जाता हूँ। एक वो पैसा जो कोचिंग फीस से आता है, एक वो पैसा जो डीलिंग करने से आता है। घर जाके बताता हूँ टोटल इतना कमाया। लेकिन जब बेटा goodwill की बात होगी, मेरी मास्टरी की बात होगी, तो मेरी केवल ट्यूशन फीस से ही मेरी goodwill बन रही है पढ़ाई के फील्ड में, क्योंकि मेरी मेन, मेन बिजनेस, मेरी कोर एक्टिविटी पढ़ाना है, तो पढ़ाने से जो मेरा रिवेन्यू आ रहा है वो मेरी goodwill को रिप्रेजेंट कर रहा है। इसके अलावा जो मैं घर किराए पर उठवा देता हूँ वो मेरी पढ़ाने की goodwill से कोरिलेटेड नहीं है। तो for the purpose of the teaching goodwill मैं अगर यूज़ करूँगा तो मैं उस प्रॉफिट को यूज़ करूँगा जो पढ़ाने से आया है, जो किराए पे घर उठवाने से आया है वो प्रॉफिट को यूज़ नहीं करूँगा, क्योंकि मेरा रेगुलर नेचर की जो इनकम है वो ट्यूशन फीस है। दूसरी जो मेरी इनकम है वो goodwill नहीं जनरेट करेंगी टीचिंग के फील्ड में। ऐसे ही बिजनेस का जो कोर काम है, रेगुलर ट्रांजैक्शन क्या होगी बिजनेस की, सेल परचेज करना, रेगुलर उसके वर्कर आते हैं उन्हें वेजेस देना, सैलरी देना, बोनस देना, पीएफ कंट्रीब्यूशन देना, एडवर्टाइजमेंट कराना, ये सारे खर्चे हैं उसके, ये नॉर्मल नेचर के, रेगुलर नेचर के, वो करेगा ही करेगा, रेगुलर बेसिस पे करेगा, ये goodwill को इंपैक्ट करेंगे।
रेगुलर नेचर पे जो रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन है उसका वो goodwill को इंपैक्ट करेगा। लेकिन इसके अलावा बहुत से ऐसे प्रॉफिट भी बिजनेस में होते हैं जो नॉन रिकरिंग नेचर के होते हैं, होते तो हैं, कभी दो साल में, तीन साल में, चार साल में वो होते रहते हैं, लेकिन वो नॉन रिकरिंग नेचर के होते हैं, वो नॉर्मल नेचर के नहीं, अब नॉर्मल नेचर के होते हैं। ऐसे ऐसे ऐसी ट्रांजैक्शन से goodwill जनरेट नहीं होती है। मैं खुद बोलूंगा आप समझ जाएंगे। देखें मैं लॉस में बात कर रहा हूं, मैं लिखता हूं लॉस बाई फायर, आग लग गई, आग लग गई, लॉस बाई फायर, आग लगने से नुकसान हुआ होगा। तो जब मैंने अपना normal profit निकाला होगा, normal profit मतलब पी एंड एल वाला प्रॉफिट, ए एस फाइव वाला प्रॉफिट निकाला होगा, तो मैंने लॉस बाई फायर का लॉस जो हुआ है वो प्रॉफिट में से माइनस कर दिया होगा। लेकिन इस ट्रांजैक्शन का goodwill से कोई फर्क नहीं, कोई लेना देना नहीं है। बिजनेस में आग लग गई तो इसमें मेरे पढ़ाने की रेपुटेशन कहाँ खराब हो गई? मेरे सेंटर में आग लग गई, इससे मेरी पढ़ाने की रेपुटेशन कहाँ खराब होगी? मेरी पढ़ाने की रेपुटेशन खराब होगी, मैं पढ़ा ठीक नहीं रहा। तो बिजनेस की रेपुटेशन आग लगने से कोई खराब नहीं होती, उससे उसकी कोई goodwill खराब नहीं होती। हाँ उसके इंपैक्ट हो सकते हैं, लेकिन goodwill के पर्पज के लिए उसका कोई, goodwill के पर्पज के लिए जो हम प्रॉफिट निकालते हैं उस प्रॉफिट पे कोई इंपैक्ट नहीं आता। कस्टमर के दिमाग में एक मनोदशा हो सकती है, हम नहीं जाएंगे वहाँ आग लग जाती है, खतरनाक है वो वगैरह वगैरह, बला बला बला, उनकी बात नहीं कर रहे हम, नॉर्मल प्रैक्टिकल अप्रोच की बात कर रहे हैं कि आग लग जाने से किसी की goodwill खराब नहीं होती। और लिख देता हूँ लॉस बाई थेफ्ट, चुरा लिया सामान चुरा, लॉस बाई थेफ्ट हो गया, लॉस बाई फायर हो गया, ठीक है, समझ रहे हो मेरे बच्चा मैं क्या क्या कहना चाह रहा हूँ। लॉस बाई फायर हो गया, लॉस बाई थेफ्ट हो गया, ये क्या है, अब नॉर्मल नेचर के हैं। इनको वो सीधा ये वर्ड भी यूज कर सकता है, अब नॉर्मल लॉस। ये क्या है हमारे, अब नॉर्मल लॉस हो रहे हैं, तो इनसे goodwill पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता। लेकिन जब हमने पी एंड एल की कैलकुलेशन की हुई होगी तो लॉस बाई फायर को उस प्रॉफिट से घटा रखा होगा, लॉस बाई थेफ्ट को भी प्रॉफिट से घटा रखा होगा, लेकिन goodwill मना करती है तो goodwill के हिसाब से क्या करेंगे वो बात करूंगा मैं अभी आपसे। अभी लिख लेता हूं कुछ चार पांच नाम, जैसे लॉस ऑन सेल्स ऑफ, मैंने कोई फिक्स्ड एसेट्स बेच दी, उसको बेचने पे कोई लॉस हो गया, कोई मैंने इन्वेस्टमेंट बेच दी, उसको बेचने पे मेरा कोई नुकसान हो गया, तो ये सारे अब नॉर्मल नेचर की ट्रांजैक्शन है, अब नॉर्मल नेचर के। ऐसे ही इनकम में मैं लिख देता हूँ लॉस की जगह क्या हो गया, प्रॉफिट ऑन सेल्स ऑफ, कोई फिक्स्ड एसेट्स मैंने बेची, उसको बेचने से मुझे फ़ायदा हो गया, कोई इन्वेस्टमेंट बेची, उसको बेचने से मुझे कोई फ़ायदा हो गया। सोच समझ के सोचो, मेरे पास एक चेयर पड़ी हुई थी, मैं टीचर हूँ, मेरे पास चेयर टेबल होते हैं, वो चेयर ख़राब थी, बेकार थी, पूरी डेप्रिसिएटेड हो चुकी थी, जीरो वैल्यू है मेरी, कबाड़े वाला आया, मैंने उसको हज़ार रुपये में बेच दिया। तो सोल्ड बाई स्क्रैप से एक हज़ार रुपये की रिवेन्यू जनरेट हुआ, इनकम जनरेट हुई, मैंने पी एंड एल के क्रेडिट साइड में लिख दिया। लेकिन goodwill के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करता हूँ, क्या चेयर बेचने से मेरी goodwill बन गई?
क्या चेयर बेचने से किसी बच्चे के पढ़ाने के मेरा रिजल्ट बदल जाएगा कि मैंने कहा भाई मैंने चेयर बेच दिया, मैं अच्छा पढ़ाता हूँ, बता तो क्या इस चीज़ का कोई इंपैक्ट होगा? ना। इन्हीं को तो बोल रहा है वो। बिजनेस में वो चीज़ें हैं जो हो जाएंगी, क्योंकि चेयर टूटेंगी, मशीनरी खराब हो जाएगी, तो उनको बेचने में फ़ायदा नुकसान भी होगा, लेकिन इससे बिजनेस की goodwill पर कोई इंपैक्ट नहीं पड़ेगा। goodwill का जब हम valuation करेंगे उस पर कोई इंपैक्ट इन चीज़ों का नहीं पड़ने वाला है। क्यों? क्योंकि ये चीज़ें इंपैक्ट नहीं डालती हैं। इन्हें, इनको अब नॉर्मल नेचर की चीज़ें बोलते हैं कि अब नॉर्मली कभी-कभी ये होंगी, ऐसा तो है नहीं डेली डेली टूटेगी, डेली चेयर टूटेंगी, डेली मशीनरी खराब होगी, तो ये अब नॉर्मल नेचर की ट्रांजैक्शन है, ये बिजनेस को इंपैक्ट नहीं डालती है, goodwill के, goodwill के हिसाब से इंपैक्ट नहीं डालती हैं, तो इसलिए इनको कंसीडर नहीं किया जाएगा। इसलिए मैं आपसे बात कर रहा हूँ। जैसे हमें कोई इंश्योरेंस क्लेम मिल गया, जैसे इंश्योरेंस क्लेम रिसीव, क्लेम मिला, पैसे मिल गए तो रिसिप्ट है, उठाकर हमने लिख दिया credit side of P and L. तो क्या अब ऐसी कर लें, सामान बिक नहीं रहा, आग लगा देंगे, आग लगाने के बाद में क्लेम मिल जाएगा, वो इनकम हो जाएगी हमारी। क्या ऐसे चलेगा बिजनेस? ना, अब नॉर्मल नेचर की ट्रांजैक्शन है, नॉन रिकरिंग की है। तो ये जो ट्रांजैक्शन मैंने लिखी थी इनको वो बोलता है abnormal profit. क्या बोलता है वो इनको? Abnormal profit. Goodwill के लिए ये चीज़ें एक्सेप्टेबल नहीं है, goodwill के लिए ये चीज़ें एक्सेप्टेबल नहीं है, goodwill के लिए ये चीज़ें एक्सेप्टेबल नहीं है, बट पी एंड एल की कैलकुलेशन करने में हमने इन चीज़ों को एक्सेप्ट किया होगा, जिसकी वजह से पी एंड एल वाला प्रॉफिट कुछ और है और हमें उसको goodwill वाले प्रॉफिट में बदलना है। जल्दी से कौन बच्चा, उम्मीद करता हूं आंसर आएगा, आपके ऊपर छोड़ता हूं, आपके ऊपर छोड़ता हूं, आप मुझे इस बात का जवाब देंगे। कौन बच्चा मुझे बताएगा कि इसका मतलब सर goodwill की valuation करने के लिए, goodwill की valuation करने के लिए ये जो abnormal नेचर का, ये जो हमारा abnormal लॉस है या abnormal नेचर के एक्सपेंसेस हैं, goodwill के पर्पज के लिए इनका क्या करेंगे, goodwill के पर्पज के लिए क्या रिजल्ट निकालेंगे, क्या करेंगे? कौन मुझे बताएगा कि ये जो abnormal नेचर की इनकम हमें हुई है goodwill के पर्पज के लिए इनका क्या करेंगे? जल्दी से कमेंट फास्ट, मैं देखना चाहता हूं कौन बच्चा समझा। ऐसे समझो sir, expenses P and L निकालने में हमने माइनस किया होगा क्योंकि वो ए एस फाइव के हिसाब से ठीक है, हर तरीके का प्रॉफिट लेना होता है, नॉर्मल अब नॉर्मल। goodwill कहती है भाई तुम ले लो हर तरीके का, हम अब नॉर्मल नहीं लेंगे। इसका मतलब अकाउंटेंट से जो प्रॉफिट मेरे पास आया उसके अंदर अब नॉर्मल लॉस, उसके अंदर से अब नॉर्मल लॉस पहले से माइनस हो रखा है। इसका मतलब अकाउंटेंट साहब ने उस लॉस को हटाकर प्रॉफिट निकाला है, जिसकी वजह से प्रॉफिट को कम आया। हमने कहा अकाउंटेंट साहब आपके हिसाब से वो लॉस घटाना होगा, goodwill के हिसाब से उसकी रेपुटेशन पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आपने गलत घटा रखा है, तो हम क्या कर देंगे, ऐड बैक कर देंगे। क्या कर देंगे उसको, ऐड बैक कर देंगे। इसका मतलब रटने की भाषा में अब नॉर्मल लॉसेस जोड़ दिए जाते हैं, अपोजिट क्या कर देंगे, अपोजिट। अब नॉर्मल इनकम पहले से जोड़ रखी है, एसेट्स बेच दी, एसेट्स का स्क्रैप बेचा, स्क्रैप बेचने पर हमने पाँच हज़ार कमा लिए, इससे कोई goodwill नहीं बढ़ेगी, लेकिन जो प्रॉफिट आपको दे रखा है उसमें पाँच हज़ार रुपये पहले से जुड़े हुए हैं, साहब गलत जुड़े हुए हैं, घटा दो क्योंकि उससे कोई goodwill जनरेट होने वाली नहीं है। ये बात मैं आपको बताना चाह रहा था। ठीक है मेरे बच्चा, समझ में आया होगा। एक लाइन में अगर मैं आपको बताना चाहूँ तो ऐसे समझेंगे, अगर हमारा अब नॉर्मल लॉस है तो हमें goodwill की valuation, valuation में उसको ऐड करना होता है। अगर हमारा अब नॉर्मल इनकम है मेरे बच्चा तो हमें goodwill की valuation में उसको क्या करना होता है, लेस करना होता है। अगर वो इंक्लूडेड है तब, अगर वो इंक्लूडेड है, कुछ नहीं बोले, क्वेश्चन अगर साइलेंट है, क्वेश्चन साइलेंट है तो इंक्लूड ही मानते हैं। अगर क्वेश्चन साइलेंट है तो मेरे बच्चा इंक्लूड ही मानते हैं, फिर कुछ सोचने की जरूरत नहीं है। अब नॉर्मल लॉस है ऐड कर देंगे, अब नॉर्मल इनकम है लेस कर देंगे। ध्यान देना, अगर सर नॉर्मल लॉस है इग्नोर कर देंगे, अगर सर नॉर्मल इनकम है तो इग्नोर कर देंगे। इग्नोर क्यों कर देंगे? क्योंकि सही ऐड किया हुआ है, सही लेस किया हुआ, कुछ करने की जरूरत नहीं है। अगर, अगर, अगर मेरे बच्चा वो इंक्लूडेड नहीं है, अगर इंक्लूडेड नहीं है, क्वेश्चन में ऐसा गिवन है, क्वेश्चन में गिवन है कि वो ट्रांजैक्शन इंक्लूडेड नहीं है, तो क्या करोगे? बी केयरफुल, उल्टा हो जाएगा रिजल्ट का। अब नॉर्मल लॉस, ध्यान देना, इंक्लूडेड नहीं है। अब नॉर्मल लॉस को इंक्लूड नहीं करना होता है, अकाउंटेंट साहब ने भी नहीं किया, बहुत अच्छा किया, इग्नोर कर दो। दूसरा, अब नॉर्मल इनकम, अकाउंटेंट साहब भूल गए इसको इंक्लूड करना, बहुत अच्छा किया अकाउंटेंट साहब, आपसे गलती हुई है पर आपकी ये गलती हमारे काम आ गई। हालांकि अकाउंटेंट साहब अपना ए एस फाइव के हिसाब से जो प्रॉफिट निकालेंगे उसको ठीक करेंगे, लेकिन उनकी गलती हमारे लिए काम आ गई, अब हमें कुछ करने की जरूरत नहीं है। इसका मतलब अगर नॉर्मल नेचर की चीज़ें इंक्लूडेड हैं तो उनको इग्नोर कर दिया जाता है, और अगर अब नॉर्मल नेचर की चीज़ें इंक्लूडेड नहीं है तो उनको इग्नोर कर दिया जाता है। एक लाइन में आसानी से रट लेंगे। लेकिन अगर नॉर्मल नेचर का लॉस इंक्लूडेड नहीं है तो उसको लेस कर देंगे, अगर नॉर्मल नेचर की इनकम इंक्लूडेड नहीं है तो उसको ऐड कर देंगे। ये छोटी सी सिंपल सी टेबल आप याद रखेंगे, maximum to maximum, maximum to maximum, यहाँ से क्वेश्चन पुटअप करता है, बाकी वो आपको परेशान नहीं करता इन दो पे। लेकिन हमारा, हमारा मोटिव था आपको सब चीज़ बताना, सब कुछ कवर कराना, कॉन्सेप्ट समझाना, इसलिए हमने आपको ये सारी चीज़ें बता दी।
क्लास के बाद में कमेंट सेक्शन में जाकर ये सारी बातें कमेंट करके मुझे दिखाएं। जितना टाइप करने में टाइम लगेगा, ये ना समझे सर टाइम वेस्ट हो रहा है, जितना हाथों से टाइप करेंगे, पर्सनल हाथों से टाइप करके कमेंट करेंगे, उतना मेरे बच्चा आपको बहुत अच्छे समझ में आ जाएगा। लाइव चैट बंद हो जाएगी अब, तो लाइव चैट जब बंद हो जाए तो उसके बाद नीचे जाया करें, स्क्रॉल करके नीचे कमेंट सेक्शन आ रहा होगा, उस कमेंट सेक्शन में लाइव चैट बंद हो जाने के बाद अपने वैल्यूएबल फीडबैक जरूर डेली डेली कमेंट किया करें, वीडियो को लाइक किया करें। उस लाइव चैट में नहीं, उस कमेंट सेक्शन में जाके ये टेबल आपको पोस्ट करनी है ऐसे करके, इंक्लूडेड, अगर if included then abnormal loss add करेंगे, abnormal इनकम लेस करेंगे, इस तरीके से दोनों चीज़ों को लिखना है। कॉन्सेप्चुअली याद रखना है, ऐसे याद रखना है। चेयर बेची प्रॉफिट हुआ, बेचने पे प्रॉफिट हुआ, abnormal नेचर का है, ठीक है, अकाउंटेंट साहब ने इंक्लूड कर रखा है, गलत कर रखा है जी, अपोजिट कर दो, प्लस कर रखा माइनस कर देंगे, ठीक है। सिंपल सी चीज़ है, कोई बड़ी बात नहीं है। जल्दी से कमेंट करके कमेंट सेक्शन में बताएं आपको हमारा वीडियो कैसा लगा। अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में अपने वैल्यूएबल फीडबैक हमें देते रहें, बताते रहें कि आज आपको हमारा पढ़ाया हुआ कैसा लगा। आपके सजेशंस का हमेशा वेलकम रहेगा। कितना मज़ा आज आपको हमारे साथ पढ़ने में आया, ये सारी बातें कमेंट सेक्शन में लिख के बताएं। अगर आपको अच्छा नहीं लगा तो नो डाउट यही लिखें, अच्छा नहीं लगा, ये ऐसे होना चाहिए, ऐसे होना चाहिए। आपके सजेशंस का हमेशा वेलकम रहेगा, जरूर हमें सारी चीज़ें लिख के बताएं। जब तक के लिए घर रहें, सुरक्षित रहें। जय हिंद, भारत माता की जय।